और क्या करना है हर चीज तो हम मदरसा का भी काम शुरू करवाए। तो आपको मालूम है कि पहले मदरसा किसी।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण खबर बिहार के तमाम ward सदस्य, संविदा कर्मचारी और आमजनों से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट सरकार के तरफ से हम लेकर आए हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का हम आपको बयान सुनवाएंगे कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या घोषणाएं किया है, क्या तोहफा दिया है, नौ वर्ष में किसको मिले हैं ढेर सारे तोहफे और जो है कि किनका कायाकल्प किया है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का धाकड़ बयान आपको सुनवाएं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। वीडियो को लाइक करना अत्यंत ही आवश्यक है। वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में अपना राय दीजिए कि आप सरकार के इस निर्णय के बारे में क्या सोचते हैं। तो दोस्तों, बिहार के सारे मदरसा होंगे एक्सपेंसिव, डिग्री कॉलेज का दिया जाएगा दर्जा, आधुनिक बनेंगे मदरसे और निर्माण करवाया जाएगा नए मदरसों का। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा बिहार सरकार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने समाधान यात्रा के दौरान ये घोषणाएं की है। बिहार के मुख्यमंत्री ने सार्वजनिक तौर पर मीडिया के सामने इस बात की घोषणा की है कि बिहार में जितने मदरसे हैं सबको एक्सपेंसिव यानी कि डिग्री कॉलेज का दर्जा दिया जाएगा, उसको जो है कि बढ़ावा दिया जाएगा और नए मदरसों का निर्माण प्रदेश में करवाया जाएगा और बिहार के मदरसों को जो है कि साइंस कॉलेज का दर्जा भी दिया जाएगा। बिहार के मुख्यमंत्री ने स्पष्ट रूप से कहा कि हमारे आने से पहले बिहार में मदरसों की क्या स्थिति थी, बिहार में मदरसा मौलवियों को कोई मानदेय, कोई वेतन कुछ नहीं मिलता था, लेकिन हमने जो है कि इस दिशा में कार्य करना शुरू किया, जिसका परिणाम है कि आज बिहार के जितने भी मदरसे हैं उनमें कार्यरत शिक्षेतर शिक्षकों को जो है कि मानदेय और वेतन देते रहे हैं। अब इन लोगों की मांग है कि इसका विस्तार किया जाए तो हम जो है कि मदरसों को डिग्री कॉलेज का दर्जा देंगे। बिहार के मुख्यमंत्री के इस घोषणा से जो है कि बिहार के आम जनों में काफी जो है कि खुशी है। उस समुदाय से जुड़े हुए लोग, अल्पसंख्यक समाज के लोग जो है कि बधाई दे रहे हैं और मुख्यमंत्री के इस कदम की जो है कि सराहना कर रहे हैं और बिहार के तमाम लोगों के लिए यह एक अच्छी खबर है। तो पहले आपको सुनवाते हैं बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी का वह बयान जिसमें बिहार के मदरसों को डिग्री कॉलेज का दर्जा दिए जाने की घोषणा सार्वजनिक रूप से मुख्यमंत्री ने की है। यदि बिहार के मदरसों को जिस तरह से घोषणा की गई है डिग्री कॉलेज का दर्जा मिलता है तो मदरसों में काम करने वाले मौलवी शिक्षकों का मानदेय एक लाख रुपया से अधिक हो जाएगा। और बिहार के सारे जो मौलवी हैं शिक्षक के रूप में जो कार्य कर रहे हैं वे लाखों रुपए वेतन के हकदार हो जाएंगे और उनको वेतन मिलना शुरू हो जाएगा। साथ ही जो है कि मदरसों को आधुनिक बनाने के लिए कंप्यूटर और जो है कि एसी से लेकर तमाम आधुनिक सुविधाओं को मुहैया करवाने की घोषणा भी सरकार ने की है और इसके लिए सरकार के खजाने से जो है कि राशि दी जाएगी। बिहार के मुख्यमंत्री का कहना है कि अब मदरसों को साइंस कॉलेज का दर्जा दिया जाएगा और बिहार के सारे मदरसों को डिग्री कॉलेज का दर्जा देकर और वहां कार्य करने वाले जो शिक्षक हैं, जो कर्मी हैं, उन लोगों को जो है कि डिग्री कॉलेजों की भांति जो समान रूप से जो समकक्ष कॉलेजें बिहार में कार्यरत हैं उनके भांति वेतन और मानदेय और सारी सुविधाएं सरकार मुहैया कराएगी। तो आपको जो है कि हम स्वयं मुख्यमंत्री का वह बयान सुनाते हैं, उसके बाद आपको हम सारी बातें बता दें।
अब आगे बढ़ा करके एक्सपेंशन करने के लिए तो भी करवा देंगे।
एक्सपेंशन
हम चाहते हैं कि डिग्री कॉलेज की तरह इसको भी
हाँ कर देंगे, वही तो कर, वही एक्सपेंशन वही डिग्री।
तो दोस्तों आपने सुना कि बिहार के मुख्यमंत्री किस तरह से जो है कि बयान दिए हैं और बिहार के मदरसों का विकास और सर्वांगीण विकास करने की बात कहे हैं। साथ ही बिहार सरकार के अधिकारी भी मौके पर मौजूद थे और सारा जो है कि आकलन बायोडाटा तैयार किया जा रहा था और वहां पे जो है कि बताया गया कि किस तरह से जो है कि मदरसा को डिग्री कॉलेज का रूप देना है और जो है डिग्री कॉलेज का रूप देने के बाद उसमें कार्यरत कर्मियों को कॉलेज के कर्मियों के भांति वेतन और मानदेय की सुविधाएं मुहैया करानी है। यह सारा कार्य जो है कि मुख्यमंत्री ने अपने जिम्मे ले रखा है और मुख्यमंत्री जो है कि इसी के लिए समाधान यात्रा पर घूम रहे थे ताकि वो देख सके कि कौन से कार्य जो है कि बिहार में हुआ है और कौन से कार्य होना बाकी है, जिसमें जो है कि सबसे पहले उनकी नज़र बिहार के मदरसों पर पड़ी, जो अभी बदहाल स्थिति में थी बिहार की मदरसा और उसमें कार्य करने वाले शिक्षकों को न मात्र यानी कि कुछ नहीं मिलता था। लेकिन ज्यों ही जो है कि बिहार के मदरसा को डिग्री कॉलेज का दर्जा मिल जाएगा, कंप्यूटर युक्त और जो है कि साइंस कॉलेज के भांति उसमें जो है कि सारी सुविधाएं दे दी जाएंगी। बिहार के आधुनिक मदरसों में से जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको जो है कि स्पेशल डाइट और सुविधाएं सरकार मुहैया कराएगी, जिससे बिहार का विकास होगा और बिहार में जो है कि विकास की बयार बहने लगेगी। तो मुख्यमंत्री के इस घोषणा को चुनाव से जोड़कर भी कुछ लोग देख रहे हैं। कुछ लोगों को कहना है कि बिहार में जो है कि यह तोहफा अल्पसंख्यक समुदाय के वोट को लुभाने के लिए किया गया है। खैर जो भी हो, अल्पसंख्यक समुदाय के वोट को लिए किया जाए या किसी चीज के लिए किया जाए, लेकिन बिहार के मदरसों का विकास करने की मानसिकता जो है कि मुख्यमंत्री ने बनाई है, जो सराहनीय है। विकास हर वर्ग का होना चाहिए, हर क्षेत्र में होना चाहिए, चाहे वह विद्यालय हो, स्कूल हो, मदरसा हो, हर जगह जो है कि शिक्षा के क्षेत्र में विकास होगा तभी जो है कि दबे कुचले लोगों का विकास होगा, बिहार का विकास होगा तो देश का विकास होगा। हम तो इस कदम को बहुत अच्छी कदम मानते हैं, बहुत अच्छा पहल मानते हैं। और जो है कि आप क्या इसके बारे में सोचते हैं, अपना राय कमेंट में जरूर दीजिए और हमको बताइए कि बिहार के मुख्यमंत्री जो करने जा रहे हैं, बिहार के मदरसों को डिग्री कॉलेज का दर्जा देने जा रहे हैं, साथ ही वहां कार्यरत शिक्षकों को जो है कि कॉलेजों के भांति कॉलेज के समकक्ष कार्य करने के लिए उनको जो है कि वेतन आदि की सुविधाएं देने जा रहे हैं। इससे जो है कि बिहार का विकास कितना होगा या नहीं होगा, अपना राय कमेंट में जाहिर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में मुख्यमंत्री के किसी और बयान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।